झनक के आज के एपिसोड में आप देखेंगे कि नर्स झनक से बोलती है कि अनिरुद्ध बार बार उसका नाम ले रहा है जब भी उसको होश आ रहा है। झनक नर्स से बोलती है कि उसका अनिरुद्ध के पास रहना ज़रूरी है क्योंकि एक वही है जो अनिरुद्ध की कंडीशन को बेटर कर सकती है। छोटुन झनक से बोलता है कि वो नर्स के कपड़े पहन ले और अनिरुद्ध से मिलने चली जाए। नर्स बोलती है कि उसे केयरफुल रहना पड़ेगा, नहीं तो उसकी जॉब चली जाएगी। झनक नर्स को thank you बोलती है तो नर्स बोलती है कि उसे अनिरुद्ध के पास रहना चाहिए क्योंकि वो अनिरुद्ध की वाइफ है। सब डिसाइड करते हैं कि जितना जल्दी हो सके अनिरुद्ध और अर्शी की शादी करा देंगे। तभी लाल बोलता है कि सिर्फ छोटू नहीं हॉस्पिटल में नहीं है, झनक भी यहाँ मौजूद है। वहीं अनिरुद्ध अपनी आंखें खोलता है और पानी मांगता है तो झनक उसे बोलती है कि उसे पानी पीना भी अलाउड नहीं है। अनिरुद्ध पहचान नहीं पाता कि मास्क के पीछे झनक है। झनक अनिरुद्ध को सोने के लिए बोलती है, लेकिन अनिरुद्ध बोलता है कि उसे नींद नहीं आ रही है, उसे बार बार झनक की दी हुई इंसल्ट याद आ रही है। झनक को बहुत बुरा लगता है और झनक अनिरुद्ध से पूछती है कि एक्सीडेंट कैसे हुआ, तो वो बताता है कि वो झनक को वापस लाने गया था लेकिन उसने वापस आने से मना कर दिया। तो झनक पूछती है कि क्या वो लड़की इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो अनिरुद्ध बोलता है नहीं, वो अब उस लड़की से नफ़रत करता है। झनक के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अर्शी अनिरुद्ध से बोलती है कि वेडिंग की अनाउंसमेंट की डेट भी तो शिफ्ट करनी पड़ेगी ना, तो वो बोलता है कि कुछ नहीं शिफ्ट होगा, शादी अपने टाइम पे ही होगी। ऐसे ही अपडेट्स देखते रहने के लिए देखिए Mestarlet Entertainment.